दोस्तों, मैं आपका आदर्श आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फैक्ट नंबर वन, दोस्तों क्या आपको पता है कि क्रोकोडाइल के पेट में पत्थर क्यों पाए जाते हैं? तो क्रोकोडाइल के पेट में पत्थर पाए जाते हैं क्योंकि उन लोग को शिकार करने आसानी होती है। तो कैसे? आपके मन में एक सवाल तो उठता ही होगा। तो वो लोग ये पत्थर जानबूझ के निकल लेती है और जब वो पानी में रहती है तब पत्थर की वजह से पेट भारी हो जाता है, जिस जिससे वो अपना आँख से देख सकती है और पूरा शरीर आसानी से डूबा रहता है। फैक्ट नंबर टू, दोस्तों क्या आपको पता है कि ब्लू व्हेल को स्थलचर प्राणी क्यों माना जाता है? तो ब्लू व्हेल को स्थलचर प्राणी माना जाता है क्योंकि वो पानी के अंदर सांस नहीं ले सकती, वो बाहर आके सांस लेती है। फैक्ट नंबर थ्री, दोस्तों क्या आपको पता है कि इतना बड़ा मुंह वाला ब्लू व्हेल एक छिपकली को भी नहीं निगल सकता है, वो सिर्फ एक छोटा सा अंगूर को ही निगल सकता है। फैक्ट नंबर फोर, दोस्तों क्या आपको पता है कि एरोप्लेन का पैसेंजर्स में से कोई एक का डेथ हो जाती है तो क्या होता है? तो एरोप्लेन का पैसेंजर्स में से कोई एक का डेथ हो जाती है तो उसको दूसरा पैसेंजर्स की तरह बैठा दिया जाता है, जिससे दूसरा पैसेंजर्स को घबराहट नहीं हुए। दोस्तों तो आज के लिए बस इतना ही, और इस वीडियो को अच्छा लगा तो फिर लाइक चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।